ये बोर्ड किंडम का राजा है ईगल प्रकृति रोज चिखाती है कि आपको यह जलना पड़ाएं सतर साल उस्तों नोमर होती है 47 साल एगल को उमर होता है सिंवेकिन इसकी कहानी का ट्वीस्ट प्रकृति यह और वह يह है कि चालिस साल जब ये हो जाता है तो इसकी जो चोंच रो इसकी जो पंख है जिससे उड़ता है वो इतने भारी हो जाते हैं यह चाती चिपक जाते हैं इतने भारी हो जाते हैं कि छाती से चिपक जाते हैं इसको उड़ने में तकलीफ होती है इसके जो पैर है जिससे जपटा मारता है वो नाकुन टेड़े हो जाते हैं करकर के करकर के करकर के 40 साल अब इसके पास चॉइस है कि 40 साल के बाद मर जाए क्योंकि उड़ सकता नहीं है कर नहीं सकता है पंक भारी होगे उड़ना दिकत शिकार पकड़ नहीं सकता है क्योंकि पैर के नाखुन खराब होगे और पकड़ ले तो चोंच से उसको मार नहीं सकता है अब इसके पास चौश है चालिस साल में किया वो मर जाए लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा प्थर पे मारी जाती है तो पीड़ा होती होगी और वो पीड़ा सेहता है मार मार के पथर पे मार मार के खुन निकलता है लहूलुहान हो जाता है दर से मर रहा होता है लेकिन मारता रहता है मारता रहता है और चोंच को तोड़ देता है इसलिए तोड़ता है कि प्रकृति नहीं देगी लेकिन जो तोड़ेने का प्रोसेस है वह पीडाता है कि सेम कहानी जो पैर के नाकून रहते हैं उसको रगड़ता है शिला के उपर रगड़े रगड़ के तोड़ देता है उसको कितना बेनफु रहता हो गया लेकिन हर एगल की जिंदगी में ऐसा दिन आता है चालिस साथ जैसे ही चौच निकलती है कहानिया खतम नहीं होती है नई चौच आती है फिर वो उस चौच से अपने परों को तोड़ता है अपने जिस्म से अपने ही पर उखाड़ता है क्योंकि पर उसके उड़ने के लायक नहीं रहे भेंकर भीड़ा होती होगी भेंकर लेकिन इस प्रोसेस से हर एगल गुजरता है पर जिंदगी में और चालिस साल की इस प्रोसेस में शे महिने के बाद वो एक नया एगल होके तीस साल और जीता है तीस साल और जीता है तो आहूती त कल परसों चॉइस आपकी है मैं फिर कहता हूँ आज कमफरटबल हो जाएंगी तो जिन्दगी अनकमफरटबल होगी आज अनकमफरटबल हो जाएंगी तो जिन्दगी